हेलो और वेलकम तो दा स्टूडियो ट्रेडर्स डिविस लैप को आज के दिन हम ट्रेड कर रहे हैं शौर्ट साइट की तरफ आज का यह जो हमारा ट्रेड है हमने इसको विदाउट कंफरमेशन ट्रेड क्या है सिर्फ वसिस हमने जो कंफरमेशन लिए अपनी हायर टैम फ्रे को ब्रेक कर रहे है डाउंसाइट के तरफ और यह कुछ इसके सपोर्ट प्enteen सेटावाबर का लेवल इसको ब्रेक करके पर आज की तरफ सेटेन कर रहा है और में में तो अगर हम सिपला को देखते हैं तो देखिए सिपला के अंदर भी कुछ इसी तरह के moves आपको देखने को मिलेंगे यह देखिए निफ्टी फार्मा भी एक resistance point से downside के तरफ गिरा है और अभी downside के तरफ ही sustain कर रहा है यह वाली range अभी इसके अंदर भी red candles form हो रही है इसके अलावा अब मेरे पास एक stock है divis lab का अब divis lab के अंदर हमको करना थे trade execution higher time frame पर यह range कौन सी है यह किस तरह से हमने इसको count के और किस तरह से हमने आपर entry ली भी इसको देखते हैं एक बार देखिए higher time frame पर जब हम चलेंगे जहां पर कुछ एक important candles होती हैं जिनको identify करना बड़ा ज़रूरी होता है अभी उसके कुछ methods होते हैं कुछ rules होते हैं कुछ regulations होते हैं higher time frame पर उस एक important candle को find करेना बहुत ज़रूरी होगा जैसे आप यहां पर देखिए अब उस candles तक हम पहुंचेंगे कैसे हमने आपको कुछ methods बता रखे हैं जिनके माधिम से हम अपनी वो एक candle identify करते हैं higher high, higher low, higher low यह कुछ classical methods हैं इसके बाद में lower low, lower high, slower low, lower high, slower low, lower high, slower low, lower high, slower low या फिर lower high यह वाले जो points होते हैं turning points हमारे जितने points के अंदर अब हम देखते हैं चलके जैसे divis lab है अभी higher time frame पर देखिए higher time frame पर ज्यादा दूर जाने की जूरुरत नहीं है हम क्या कर रहे हैं कि यह वाले जो swings लगने मारे शुरू हुए थे सिर्फ इतने सी price candles को हम पढ़ते हैं सिर्फ इतने सी areas को price हमारा upside में travel करने के कु एक यह जो सबसे last time green candle देख रहे हैं यहां पर price हमारा upside के तरफ गया था और जाते ही इसने एक rejection बनाया और rejection के साथ में price उसी range पर यानि कि हमारी इस 4840 की line पर ही support लेने लगा देखिए यहां से reject होके upside के तरफ गया यहां से reject होके upside के तरफ गया बट दो दिन से क्या हो रहा प्राइस हमारा 4840 से upside के तरफ गया है आज की session में हम लोग क्या देख रहे हैं nifty pharma हो या फिर देखिए सेपला भी गिरा जैसे हम लोग discussion कर रहे थे सेपला हमारा गिर रहा है उसी तरह से क्या कर रहा है डिविस लैब भी अपने support के नीचे जैसे ही इसने closing कर दे हमने exact 4840 प साथ ही हमने इसके अंदर अपनी entries लेनी हमें देखना होता है कि जब हम price को judge कर रहे हैं जब हम rate कर रहे हैं तो कितना confidence हमारे अंदर रहता है अभी यह confidence ऐसा नहीं है कि कहीं पर आपने 2-4 trade execute के लिए और आपके अंदर confidence आ गया एक trade आपने execute के लिए profit वाला और आपके अंद लब क्या है क्यों यह confidence कि इतना जरूरी होता है because इसी के उपर depend करता है कि आप अपने trade को कितना ज्यादा hold करोगे प्रॉक्ष जितना ज्यादा आप होल्ड करेंगे उतना ही profit या फिर उतना ही loss आपको मिलेगा कब होल्ड करना है कब होल्ड नहीं करना है stop losses क्या रहेंगे, targets क्या रहेंगे सारी की सारी चीज़े आपको calculate करके चलनी पड़ेंगे तो जितनी ज्यादा आपकी प्रैक्टिस होगी, जितनी ज्यादा आपकी स्टड़ी होगी, जितनी ज्यादा आपके मेहनत होगी, उतना ही ज्यादा अच्छा आपका प्यानल होगा आगे की दिशा में बढ़ते हैं अच्छा यहां पर जल्दी से पहले अपना हम लोग इन कर लेते हैं अपने टर्मिनल पर एस्प्रेसो एंड पोजिशन और पोजिशन बुक ओपन करते हैं जल्दी से परफेक्ट देखे 166 कौनिटीज को हमने शॉट किया है प्राइस किया है हमारा 4840.15 4840.15 यह हमारी रेंज है अच्छा इसके अंदर भी में स्टॉप लॉस कितना लगाया है तो टोटल जो मेरा इसके अंदर अपने स्टॉप लॉस लगा हुआ है 12 रॉपए का स्टॉप लॉस है तो 12 रॉपए का स्टॉप लॉस अभी यहां से में लोग क्या करेंगे क्या क्या यहां स्टॉप लग अपने डालेंगे 485.15 यह मेरा स्टॉप लॉस अच्की दिन कर रहेगा ng अच्छोप लॉस खेयर मार्केट करेंगे अब यह उर्वर को देख लेते हैं ठीक है यहां पर दिना स्टॉप लगा वह हुए 485.15 अपने स्टॉप लॉस है quantities की 4840 रुपए 15 पैसे पर मेरे full order executed है and इस वत की जो अपनी position चल रहे है 3800 कुछ रुपए के आसपास हम लोग इसमें profit में है वो ratio 2 के आसपास अच्छा यहाँ पर चलते हैं और stop loss की line भी अपनी फटाक से में लोग लगा देते हैं 4852 रुपए 15 पैसा ओके यह मेरा stop loss रहेगा आज के दिन का अभी targets के लिए जो मेरा point यहाँ पर निकल कर क्या रहा है 4750 तो overall यह अपना trading का setup है यह आज का अपना target रहेगा because एक candle है यह वाली candle हमारी इस range को अगर price break कर देगा इस range को अगर price break करता है तो down side के तरफ इसके swings pass में है अगर price गिरता है तो अच्छा गिर जाएगा और जिस supports को यह break करके अभी नीचे की दिशा में travel कर रहा है थोड़ा सा मुश्किल है कि price वापस उन ranges को जाकर के break कर जैसे कि यह यह वाली range यह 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 वाली range इन ranges को price break करके भी downside की तरफ गिरा है और उनको आज ही break किया है तो यह supports है जिनको price break करके downside की तरफ आया है अभी वापस से upside की तरफ जाना थोड़ा सा मुश्किल है जाने को जा सकता है but market की sentiments को देखते हुए जिस तरह से हमारा फार्मा सेक्टर गिर रहा है निफ्टी गिर रहा है तो उसी हिसाब से इसको भी downside की तरफ आना चाहिए और गर गिरता है तो 90 points का move दिखा देना डिविस ले कोई बहुत बड़ी बात लिए तो इसके अंदर जो हमारी entries के बाद में आप से क्या काता है कि कोई भी stock जो आप लोग trade करें उसको हमाई साथ share करें पूरी कोशिश करेंगे हम कि आप लोगों में से कुछ लोगों की stocks को अपनी वीडियो के अंदर हम cover करें और उसको analyze करें first step में basic क्या हो सकते हैं उसके तो basic level पर हम उसके analysis करेंगे जिससे कि आप को मदद मिलें आप लोगों को help मिलें अपने stocks को जब आप execute करने जाओ तो उसको और भी अच्छी तरह से अपने analyze करता हो ओके सो बने रही है हमारे साथ देखते हैं क्या होता है आज की market में और आज की market से हम कितना क्या profit या फिर loss लेकर के निकलते हैं थैंक्यू एंड सो अब इसके अंदर एक साथ moves स्टार्ट कोई हैं में भी चांस है कि जिस price के breakout होने का हम वेट करे थे यह वाली जो range थी हमारी इसका breakout हो चुका है finally यह वाला point इसके नीचे price अब गिर चुका है और अब जो इसके nearby supports हमको नज़र आ रहे हैं सो 4750 रपए के जो targets हमने morning अपने decide कर रहे के थे हाला कि price हमारा बहुत देर तक sideways रहा है और कम volumes के साथ sideways रहा है बट एक ठीक ठक volume के साथ price का downside के तरफ breakout है जिस देशा में हम लोगों ने अपने trade execute किया है इस वात का जो अपना profit चल यह तो order book है and position book perfect 7600 7500 रुपए के आसपास हमारा profit यहां पर rating है okay so trade हमारा चल रहा है and अब हम लोग बढ़ते हैं अपने कल के comments किये गए stocks की तरफ उन stocks की तरफ जो की मेरे कहने पर आप लोगोंने comment box में छोड़े थे so आज भी आप लोगोंने जो भी stocks trade कि हो stop loss गया हो target गया हो क्या entity stop loss वगरा थे क्या आपके नाशिस थे उसके अंदर की यह आप लोग comments box में लिख सकते हैं कोशिश करेंगे हम next video में आपका stock ले करके उसको analyze करें so traders stock लगभग लगभग हमारा targets तक पहुंच चुका है but अब यहां से हम निकलना चाहेंगे because four seven five zero तक आना थोड़ा सा हमको इसके उपर doubt हो रहा है जिसकी विज़े से हम यहां से निकलेंगे and एक ठीक था कि decent profit हमको अभी तक हो रहा है इस तुद का जो अपना profit चल रहा है position book okay तेरह जार साथ सो रुपए के आसपास का profit हमारा running है और इसमत का प्राइस है 4757 रुपए 955 पैसे का 4757 रुपए का price हमारा चल रहा है order book में अभी तक हम ने देखिए कोई भी buying order अपना नहीं लगाया so अब हम यहां पर अपना buying order लगाएंगे 4758 रुपए 4758 यह अपना न c paste 4758 रुपए order okay तो यहां पर अपना एक order लग चुका है order book में 4758 रुपए पर एक अपना order pending पड़ा हुआ है एक सो चांचट कोईटीज का so position book में अभी तक एक भी हमारा order नहीं निकला है 4758 रुपए 4758 रुपए बेट करना होगा price यहां तक अपना move करें देखिए यहां से price upside की तरफ भी चल रहा है just यह एक zone है price में अगर कुछ retracement बगार आती है price upside की तरफ भागता है तो यहीं सी upside की तरफ जा सकता है यहां पर थोड़ा सा सतर क्रहने की ज़ूरत है हम लोगों को and exact सारे orders निकल चुके होंगे अभी तो order नहीं निकले refresh करते हैं एक बार page को अपने 4768 अभी तक अपना order नहीं निकला 4700 देखिए order नहीं निकला अपना 4756 कर देते हैं प्राइस अभी अच्छा मिल रहा हम लोगों को 4756 कर देखिए अब भूजा करके उसी प्राइस पर होगा है 4758 अचानक से अपना एक move आया और प्राइस इस range पर नहीं करके सीधे अगर हम आप तो काफी नीचे की दिशा में जा रहा है प्राइस है 4758 जाए से प्राइस आया है जैसा ही पर नहीं चाहिए पांच पैसे के अंतर पर रहा है से हमको आउट कर देता है लौर टूर प्राइम ठेम पर कुछ ना कुछ जरूर होगा कि यहाँ से प्राइस इपना गैप डाउन या गैप अप होगया होगा जिस विस यहां पर order नहीं भी बात में हमको order मिला है तो overall अपने जो profit है आज का position book में देख लेते हैं order book में देख लेते हैं perfect देखे सारी की सारी quantities हमने यहां से पनी निकाल दी है एक भी quantities को order अपना शेश नहीं बचा है 4852 रुपए 15 पैसे पर stop loss था entry जो हमारी थी 4854 रुपए 15 पर में शॉट किया था and buying वापस से हमने कर लिए 4758 रुपए पर buying कर लिए आपके सामने okay and overall अज को अपना profit है 13636 रुपए के आसपास कामा profit है एक decent profit एक ठीक रुपए हमको आज के इंट्रडे सेशन के दौरान अचीव हुआ okay so overall अपनी analysis को हम यह पर अपना खतम देखिये जो actual target था वो भी हमको मिला perfect very good हमारे एक member है हमारे student है विकास जो जिन्होंने आज सिपला को trade क्यों काफी अच्छा profit इसके अंदर से नोंने निकाला एंड डिविस लैब जो की हमने trade क्या था एक decent profit और एक ठीक ठाक profit हमको उन्होंने दिया आपको हम दिखाते है यह देखिये विकास के messages बगारा है so यह देखिये यह अपना सिपला का chart है morning से यह इसको देख रहे थे ठीक ठाक stock था अच्छे इसमें stock selection की list में आया था यह price एंड जिसके विसे इन्होंने trade क्या चलिए इसको हमारा trading बर खतम होता है और अब हम लोग बढ़ते हैं अपने trade analysis के तरफ कि जो stocks आप लोग उन्होंने हमें दिये थे share करने के लिए जिसमें से सबसे पहला जो comment है हमारा शादाप शेख का है एंट इन्होंने लिखा है went long on hind petro at price of 295.50 11.45 की candles इन्होंने अपना trade execute किया था actually hind petro में मुझको याद है कि कल के दिन एक freak trade की report आई थे so hind petro को देखे हमने रखा हुआ अपने पास hind petro ये देखे हिंद petro में कल कितनी बड़ी एक freak trade की move आई थे यहां से so 316.40 यहां से stock की downside की तरफ आया था और downside की तरफ इसने देखे supports लेने शुरू किये थे यहां से supports लें start के थे previous अपनी levels शादाब की जो अपनी entry थी क्यूंकि यह stock 295 से support ले रहा था शादाब ने लिखा है 295 से stock support ले रहा था और supports लेने के बाद में जब यह stock upside की तरफ हमारा जाने लगा था यहां से upside की तरफ जाने लगा था तो इन्होंने जो अपनी entry ली थी 295.40 पर अपनी confirmations की बाद में entry ली थी and 298.60 पर इन्होंने अपने targets को book कर लिया था अगर आपने comments देखा होगा यह फिर से देख ले थे हम लोग 1145 candle after it took support at 295 levels on 5 minutes candle booked profit at 298.60 since there was a resistance क्योंकि 98.60 पर एक resistance था तो हाँ ज़रूर वहां पर एक resistance यहां पर एक resistance point है जिस विए से यहां पर इन्होंने targets book किया थे अब शादाप से हम यह कहना चाहेंगे कि चलिए आपने हिंद petro को trade किया short किया buy किया अच्छी बात है आपने इसके अंदर profit निकाला but overall अगर हम ऐसे देखते हैं तो हिंद petro में कल के दिन हमें कोई भी एक trade execute नहीं करना चाहिए था because हमें just यहां पर trade execute करके profit book नहीं कर लेना है जब हमको मालूम है कि इसके अंदर एक free trade कल के दिन हुआ है यानि कि upsides देखी कितना बड़ा rejection downside के दरफ हुआ है तो हम कुछ भी करते कल हम हिंद petro को buy नहीं करते हाँ अगर इनको यह मालूम था कि यहां पर यह एक support point है तो हम लोग कोशिश करेंगे कि price के अंदर supports के breakout हो जाएं downside के दरफ तो हम यहां से इसको short कर सकते हैं सबसे पहला point second अगर यहां पर यहां पर इन्हों पर अपनी जो entry लेती 295.40 पर लेती क्योंकि support 295 के थे यहां पर stop losses क्या लगाया थे इन्हों नहीं लिखा हमको सो हम यह मान करके चलते हैं या तो stop loss लगाया नहीं और अगर लगाया भी होंगे तो कहां पर लगाया होंगे हमें अंदाजर नहीं है कि किस जगए पर stop loss लगाया होंगे पर overall जो मेरा जो यह trade हुआ यह हम देख पा रहे हैं 1 ratio 2 plus का यह trade है अभी तो यह सही है लेकिन जहां पर हमने यह stop loss काउंट किया है क्या शादाब ने भी अगर वहां पर count को अपने stop loss को count किया था तो यह सही था otherwise अगर इन्होंने stop loss नहीं लगाया था तो गलत बात है ओके और शादाब अगर आपने stop loss लगाया है तो यह stock आपका बहुत अच्छा है जिसमें आपने trade को execute किया और profits को book किया but overall हमें फिर से हम यही कहेंगे कि हमें सिर्फ trade को execute करके उस काफी अच्छा trade रही है बट क्या हम लोग यह मान सकते हैं कि हिंद पैट्रो कल पूरी तरह से sideways था अपसे downside के तरह गिरा है और देखिए इस एक range के अंदर यह गूमता रही है तो इसलिए हिंद पैट्रो का trade हम कहेंगे कि 50-50 trade था बहुत अच्छा भी trade नहीं था और बहु प्रो सेल किया weekly range से 645 पर एंड बाई किया 632 पर पाचास पैसे पर थैंक यू फॉर वीडियो विडियो विच इस गिविंग ग्रेट नॉलिच ओके अनुष्का इस मैं प्लेजर और आगे बढ़ते हैं सबसे पहले हम आपका stock लेते हैं Reliance को अनुष्का ने Reliance को बाई किया था 2430 पर और profits बुग किये थे 2449 पर 90 पैसे पर यहाँ पा 2430 यह जो रेंज थी जहां से अनुष्का ने बाई किया था यह बहुत अच्छी जगह है Lower Time Frames के swings बहुत अच्छे से बन रहे हैं लेकिन फिर से यह बात हम कहेंगे कि हमें सिर्फ उसिफ Lower Time Frames को नहीं देखना है कोई भी बाईंग के points हमको कल के दिन नहीं मिल रहे थे तो यहां पर higher time frame को भी आपको देखना होगा and lower time frame को जिस तरह से आपने trade किया lower time frame पर trade किया अच्छी बात है but एक चीज आती है कि हमें price को या तो high से उठाना होगा या तो फिर low से या तो हम high से लेंगे या तो फिर low से अब अगर आप in between कोई भी trade execute कर देंगे किसी भी time frame पर जाके 5 minutes, 1 hour, 15 minutes फिर तो क्या होगा कि in between जो भी stocks हम trade करते हैं इनके stop losses जाने के chances सबसे ज़्यादा रहते है क्योंकि price मारे retrace करने कहीं भी किसी भी दिशा में ये retrace करेगा ये अपने center से हो कहीं तो जाएगा और आपके stop losses बार बार hit करेगा फिर अपने basic support पर आकर करके यहां से इसके अंदर run out आता है कोशिश हमें ये करनी होगी हमेशा कि हम price को जो पकड़े in between से नहीं हमेशा उसको या तो अप से या तो फिर down से ही पकड़े reliance का higher time frame का analysis बिल्कुल घलत था and lower time frame पर जो अपने price को analysis किया वो सही था लेकिन हमें दोनों को ये align करके चलना है अब बात आते हैं यहां पर जो अपने targets बिल्कुल से बिल्कुल से बिल्कुल थे 2449 पर नबे पैसी एक resistance point था और यह क्यों था कुछ एक significance हैं lower time frame के अंदर भी जहां पर आपने points अपने profits को book किया था and overall अगर हम देखते हैं तो यह एक resistance point भी है resistance in the sense यह देखिए यहां से आपका price upside के तरफ गया था वापस देखिए price यहां से भी आपका upside के तरफ गया है और गिरा है तो इसी range से गिरा है तो यह जो point है जहां से आप अपने targets को book किया था यह बिल्कुल सही point था और price कल का reliance उस range से उपर निकल नहीं पाया है जिस range से आपने profits को book किया था वहां से सीधे नहीं चाहिए गया तो reliance का जो trade था आपका बिल्कुल सही trade था okay so I think समय अब ज़्यादा हो रहा है and अब इस वीडियो को और ज़्यादा stress हम नहीं करते हैं वीडियो को यहीं पर खतम करते हैं I think हम यह मानते हैं कि जब हम आपको आपके सामने कोई video लाए या आपको आप मेरा video देखो तो उससे कुछ ना कुछ सीख मिले ऐसा ही नहीं है कि time pass हुआ हमने को trade execute किया था आप उसको देगे चले गए आपने trade देखा चले गए आपको अपने trade से impress करने का मेरा बिल्कुल भी ऐसा मकसद नहीं है मेरे trade से आप क्या सीख रहे हो live market में हम अगर price को analyze करने तो उस analysis से आप क्या सीख रहे हो यह main motive है तो इसमें आप मेरी help कर सकते हैं जो भी trade आप execute करने उसको आप लिखे आपके लिए analyze करेंगे उसको अब समय कम रहता है सभी के सभी trades को analyze करना तो possible नहीं है किसी की इमत पर जो भी हमको सबसे अच्छा trade लगेगा हम उसको analyze करेंगे okay so thank you and we will meet again